हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel PYPFPEB में। दोस्तों मैं KAMLESH SAHU और मैं आज आपको अपना PROFESSIONAL EXAMINATION BOARD का Jail Vibhag Karyalay Pradhan Mukhya Van Sanrakhsak and Rajya Van Vikas Nigam Ltd Bhopal के Combined Recruitment Test 2017 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं। दोस्तों इस वीडियो में आज हम आपको GENERAL SCIENCE के कुल 20 क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे, साथ ही साथ हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि आगामी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं उनको भी डिस्कशन करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर रहते हैं उनसे सीधे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तथा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के एनालिसिस के थ्रू हम अपने पढ़ाई की स्ट्रेटजी को प्लान कर सकते हैं। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा पहला क्वेश्चन जो कि आज के हमारे GENERAL SCIENCE से ही संबंधित है और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि द्रव्यमान m का एक पिंड वेग v से एक दीवार से टकराता है और समान वेग से वापस उछलता है तो इसके संवेग में क्या परिवर्तन होगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका संवेग minus M V minus M V is equals to minus two M V, इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन होगा। जब m द्रव्यमान का एक पिंड v वेग के साथ एक दीवार पर टकराता है तो समान वेग से वापस उछलता है तो इसके परिणाम स्वरूप संवेग में परिवर्तन माइनस टू एम वी होगा। दोस्तों आपको याद रखना है कि संवेग को हम इंग्लिश में मोमेंटम बोलते हैं। संवेग का formula P is equals to M V होता है, अर्थात द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को संवेग कहा जाता है। इसे हम P is equals to M V से रिप्रेजेंट करते हैं। यह एक प्रकार की सदिश अर्थात वेक्टर क्वांटिटी है। दोस्तों आपको याद रखना है कि जो संवेग रहता है इसकी यूनिट कभी-कभी एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि संवेग की यूनिट, मास की यूनिट, द्रव्यमान की यूनिट किलोग्राम तथा वेग की यूनिट मीटर पर सेकंड है। इस प्रकार आपको याद रखना है कि किलोग्राम मीटर पर सेकंड इसकी एसआई यूनिट है। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हवा के नियत ताप पर ध्वनि की चाल खालिस्तान होगी। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि हवा के नियत ताप पर ध्वनि की चाल में कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात दाब में वृद्धि के साथ समान रहती है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा third option remains the same with increasing increase in pressure, अर्थात दाब में वृद्धि के साथ समान रहती है हवा में नियत ताप पर ध्वनि की चाल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, आपको बताना है कि संरचना के स्तर देखे जा सकते हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स अर्थात बहुकोशिकीय जीव में संरचना के स्तर को देखा जा सकता है। दोस्तों आपको याद रखना है कि मल्टी सेलुलर अर्थात बहुकोशिकीय में हम एनिमल तथा प्लांट को इंक्लूड करते हैं। दोस्तों आपको याद रखना है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि जो यूनिसेलुलर किन्हें कहा जाता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि यूनिसेलुलर अर्थात को हम एक कोशिकीय जीव कहते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए बैक्टीरिया, वायरस, अमीबा तथा पैरामीशिया ये किसके एग्जाम्पल हैं, तो दोस्तों आपको याद रखना है कि बैक्टीरिया, वायरस, अमीबा तथा पैरामीशिया ये सभी यूनिसेल्युलर अर्थात एक कोशिकीय जीव के उदाहरण होते हैं, जिनको हम प्रोकैरियोटिक के अंतर इंक्लूड करते हैं। वहीं प्लांट्स तथा ह्यूमन या एनिमल ये सभी मल्टीसेल्युलर अर्थात बहुकोशिकीय जीव के अंतर्गत आ जाते हैं और ये हमारे यूकैरियोटिक कैटेगरी में इंक्लूड होते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन है, आपको बताना है लकड़ी उदाहरण है एक। तो दोस्तों आपको याद रखना है wood is an example of अर्थात वुड एक प्रकार के अपारदर्शी का एग्जाम्पल है। इस प्रकार इसका राइट आंसर ऑफ क्यू हमारा फोर्थ ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है, आपको बताना है विषाणु द्वारा जंतुओं में उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है। Are diseases caused by virus in animal is. तो दोस्तों आपको याद रखना है विषाणु द्वारा जंतु में उत्पन्न होने वाला रोग हमारा fourth option foot and mouth अर्थात मुख तथा खुर रोग है, जो कि हमारे बैक्टीरिया अर्थात जो कि हमारे वायरस अर्थात विषाणु द्वारा होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा छठवां क्वेश्चन है जुगाली करने वाले पशु के आमाशय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि number of chamber in stomach of ruminants is. तो दोस्तों आपको याद रखना है इसका राइट आंसर हमारा फोर्थ सेकंड ऑप्शन चार होगा। जुगाली करने वाले पशुओं में आमाशयों के कोष्ठों की संख्या चार होती है। बढ़ते हैं सातवें क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा सातवां क्वेश्चन है, आपको बताना है अयस्क में मौजूद रेत, चूना पत्थर, चट्टानी सामग्री जैसे वांछित धरती की अशुद्धता को खलिस्तान कहा जाता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है इसे हम गैंग अर्थात आधात्री कहा जाता है। मैं आपको पुनः बता दे रहा हूं अयस्क में मौजूद अशुद्धियों को हम गैंग अर्थात अधात्री कहते हैं। बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर और, हमारा आठवां क्वेश्चन आपको बताना है जो कि ह्यूमन फिजियोलॉजी से संबंधित है, मानव में मेरु तंत्रिया तंत्रिका की संख्या होती है। In human number of spinal nerves is. तो दोस्तों आपको याद रखना है थर्टी वन पेयर्स अर्थात इकतीस जोड़ी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन आपको बताना है अमोनिया के जलीय विलयन में क्या होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि अमोनिया एन एच फोर प्लस तथा ओ एच माइनस में टूट जाता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा third option N H plus O H minus होगा, जो कि अमोनिया के जलीय विलयन से होता है। बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा दसवां क्वेश्चन है, आपको बताना है एल्यूमिनियम का प्रयोग खाना पकाने के बर्तन बनाने के लिए किया जाता है। एल्यूमिनियम के निम्न गुणों में से कौन सा इसके लिए उत्तरदायी होता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि गुड थर्मल कंडक्टिविटी अर्थात यह ऊष्मा का अच्छा चालक होता है।
यह राइट आंसर है। हमारा सेकंड ऑप्शन अच्छी विद्युत चालकता, तो दोस्तों यहाँ पर एल्यूमिनियम के खाने बनाने वाले बर्तन की बात हो रही है, इस प्रकार ये इसमें इंक्लूड नहीं होगा। हमारा थर्ड ऑप्शन है लचीलापन डक्टिलिटी, ये भी इसका राइट आंसर नहीं है। हमारा फोर्थ ऑप्शन उच्च गलनांक बिंदु अर्थात हाई मेल्टिंग पॉइंट। इस प्रकार आपको याद रखना है कि एल्यूमिनियम का प्रयोग खाना पकाने के बर्तन के लिए किया जाता है क्योंकि यह गुड थर्मल कंडक्टिविटी एवं हाई मेल्टिंग पॉइंट अर्थात अच्छी ऊष्मा चालकता तथा उच्च गलनांक बिंदु होता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन फर्स्ट तथा फोर्थ होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन है, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन से ठंडे और गर्म पानी से प्रतिक्रिया नहीं करती। तो दोस्तों आपको याद रखना है हमारा सेकंड ऑप्शन कैल्शियम यह रिएक्ट करते हैं, मैग्नीशियम तथा सोडियम यह तीनों रिएक्ट करते हैं, लेकिन हमारा जो आयरन है यह धातु है जो कि ठंडे और गर्म पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करते। दोस्तों आपको याद रखना है कि जो हमारी आयरन है इसका एटॉमिक नंबर 27 है तथा इसका परमाणु भार या परमाणु मास एटॉमिक मास इसका 27 57 है। मैं आपको पुनः बता दे रहा हूँ, आयरन आयरन का सिंबल एफ ई है, इसका परमाणु क्रमांक 27 तथा एटॉमिक मास अर्थात परमाणु द्रव्यमान संतावन, लगभग संतावन है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा बारहवां क्वेश्चन है, आपको बताना है निम्नलिखित गुणों में से कौन सा धातुओं में आमतौर पर नहीं दिखाई देता। तो दोस्तों आपको याद रखना है हमारा राइट आंसर नीर नीरसता अर्थात डलनेस का गुण धातुओं में आमतौर पर नहीं नहीं दिखाई देता। धातुओं में हमारा प्रकृति में धनात्मकता यह भी दिखाई देता है, इलेक्ट्रिकल कंडक्ट कंडक्शन अर्थात विद्युत चालनता तथा डक्टिलिटी ये सभी धातु के गुण होते हैं, जबकि डलनेस अर्थात नीर, नीरस, नीरसता इसका राइट आंसर नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा अगला क्वेश्चन जो कि तेरहवां क्वेश्चन है, आपको बताना है तांबा पदार्थ किसके साथ अपनी चमक खो देता है और हरे रंग की परत बनाता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि तांबा पदार्थ हमारे बेसिक कॉपर कार्बोनेट अर्थात मूल कॉपर कार्बोनेट के साथ अपनी चमक को खो देता है और हरे रंग की परत बनाता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फोर्थ ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हम आपको बताना है the first link in all food chain is, अर्थात सभी खाद्य श्रृंखलाओं में प्रथम कड़ी खलिस्तान है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि हमारा राइट आंसर ग्रीन प्लांट अर्थात हरे पौधे इसका राइट आंसर है, जो कि सभी खाद्य श्रृंखला में प्रथम कड़ी के रूप में हम हरे पौधे को ही इंक्लूड करते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन है, आपको बताना है एक किलोग्राम द्रव्यमान एक जूल की गतिज ऊर्जा रखता है तब उसकी चाल खलिस्तान होगी। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि उसकी चाल 1.4 मीटर पर सेकंड होगी। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। एक किलोग्राम द्रव्यमान एक जूल की गतिज ऊर्जा रखता है, तब उसकी चाल 1.4 मीटर पर सेकंड होगी। बढ़ते हैं सोलहवें क्वेश्चन की ओर और, हमारा सोलहवां क्वेश्चन आपको बताना है सोडा एसिड से आग बुझे कैसे बुझ जाती है। तो दोस्तों आपको बताना है कि सोडा एसिड से आग कैसे बुझ जाती है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि सोडा एसिड से आग इसलिए बुझ जाती है क्योंकि वह cutting the supply of air अर्थात हवा की आपूर्ति काटने के कारण। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन है, इसी के कारण ही सोडा एसिड से आग बुझ जाती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा सत्तवां क्वेश्चन है, आपको बताना है एक विद्युत अपघट्य है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि एक विद्युत अपघट्य एक द्रव है जो धारा का चालन कर सकता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन है। An electrolyte is and liquids that conducts the electricity अर्थात एक विद्युत अपघट्य एक द्रव है जो कि धारा का चालन कर सकता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अठारहवें क्वेश्चन की ओर, आपको बताना है जीन की संरचनात्मक इकाई खलिस्तान से बनी होती है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जीन की संरचनात्मक इकाई डीएनए अर्थात डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड से बनी होती है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फोर्थ ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला जो कि उन्नीसवां क्वेश्चन है, आपको बताना है जब एक वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के सीधे समानुपाती है तो इसे निम्नलिखित के साथ गतिशील कहा जा सकता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जब एक वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के साथ सीधे समानुपाती है तो इसके लिए हम कांस्टेंट स्पीड अर्थात नियत चाल कहेंगे। अब अगर हम इसको मैथमेटिकली एक्सप्रेशन के रूप में एक्सप्रेस करें तो दोस्तों आपको याद रखना है कि दूरी अर्थात distance is directly proportional to गतिशील अर्थात वेलोसिटी के है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा सेकंड ऑप्शन कांस्टेंट स्पीड अर्थात नियत चाल होगा। बढ़ते हैं बीसवें क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, आपको बताना है ग्रेट बियर इज आ। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ग्रेट बियर एक प्रकार का एक तारामंडल है। इस प्रकार इसका राइट आंसर कॉन्स्टलेशन अर्थात एक तारामंडल जो कि एक ग्रेट बियर है। दोस्तों इस प्रकार GENERAL SCIENCE के बीस क्वेश्चनों का डिस्कशन यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद। Thank you for watching my video.